नमस्कार, Bk Business Idea चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो सीरीज का दूसरा पार्ट है। इस video में हम बात करेंगे S L E S liquid thick करने का तरीका। कहने का मतलब है liquid detergent अगर हम बनाएंगे तो उसे थिक करना बहुत ज़रूरी है, गाढ़ा करना। तो एसिड स्लरी को तो हम थिक नहीं कर सकते क्योंकि वह तो न्यूट्रलाइज होता है, लेकिन S L E S liquid जो होता है यह बहुत ज़्यादा आप थिक कर सकते हैं। तो देखिए, यह दो तरह से थिक होता है, पहला साल्ट, दूसरा सोडियम मेटासिलिकेट। तो हम इसी दोनों से इसे थिक करेंगे और देखेंगे कि किससे यह कितना बढ़िया थिक होता है। चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे कोई भी video बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। देखिए, पहले video में हमने जो यह liquid detergent बनाया था, यह बहुत बढ़िया गाढ़ा हुआ है, थिक हुआ है। देखिए, बहुत बढ़िया इसका थिकनेस है। देखिए, तो इस तरीके का liquid detergent बनाएंगे हम, तो यह सब प्रैक्टिकल इसीलिए है जिससे हम एक बढ़िया प्रोडक्ट मार्केट में सेल कर सकें। S L E S liquid को हम दोनों प्रकार से इस video में थिक करेंगे, नमक से और सोडियम मेटासिलिकेट से। तो देखिए, सबसे पहले नमक से हम थिक करेंगे। देखिए, बराबर मात्रा में हम वाटर लेंगे और बराबर मात्रा में एस एल ई एस लिक्विड। यह video आपने पूरा देखा तो आपको यह समझ में आ जाएगा कि एस एल ई एस लिक्विड को हम किससे कितना ज़्यादा थिक कर सकते हैं, नमक से या सोडियम मेटासिलिकेट से। तो देखिए, बराबर मात्रा में हमने वाटर लिया और बराबर मात्रा में एस एल ई एस लिक्विड। अब हम सबसे पहले इसे नमक से गाढ़ा करेंगे और उसके बाद सोडियम मेटासिलिकेट से। तो आपके सामने यह एक video है प्रैक्टिकल प्रयोग का, तो आप इस video को पूरा देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। कभी भी एस एल ई एस लिक्विड में नमक मिलाना चाहिए तो उसमें थोड़ा-थोड़ा करके मिलाना चाहिए, ऐड करना चाहिए, जिससे आपका एस एल ई एस लिक्विड ख़राब ना हो। मान लीजिए आप हैंड वॉश बना रहे हैं, liquid detergent बना रहे हैं, तो अगर आपने ज़्यादा नमक एक बार में उसमें डाल दिया, ऐड कर दिया, तो वह क्या होगा, आपका liquid detergent बना रहे हैं या हैंड वॉश बना रहे हैं तो वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए इसमें थोड़ा-थोड़ा करके आपको नमक ऐड करना है और वो जब बढ़िया थिकनेस हो जाए तो उतने पर आपको रोक देना है, नमक नहीं डालना है। और अगर थिकनेस होने के बाद में आप अगर नमक डालेंगे तो वो फट जाएगा। मैंने इसके ऊपर भी एक video बनाया है, आपने वो नई video देखा है तो आप जाकर वो video देख लीजिएगा। तो देखिए, यह तो नमक से हो गया। अब हम दूसरा करेंगे सोडियम मेटासिलिकेट से। सोडियम मेटासिलिकेट से भी आप अगर एस एल ई एस को थिक कर रहे हैं, गाढ़ा कर रहे हैं, तो वही नियम है, थोड़ा थोड़ा करके आपको सोडियम मेटासिलिकेट उसमें ऐड करना है। ज़्यादा एक बार में करेंगे तो वह भी ख़राब हो जाएगा। तो देखिए, थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करना है और देखते हैं कि इसका रिस्पांस क्या होता है। देखिए, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, जितना बढ़िया साल्ट से एस लिक्विड थिक होता है, गाढ़ा होता है, उतना सोडियम मेटासिलिकेट से नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर आप सोडियम मेटासिलिकेट से उसे गाढ़ा कर रहे हैं तो वह आपका एक प्रकार का liquid detergent ही बन जाता है। उसमें आपको और कुछ भी नहीं मिलाना है, ऐड करना है। आप डायरेक्ट उसे चाहें तो कपड़े को धो सकते हैं और वह बहुत बढ़िया काम करेगा, क्योंकि सोडियम मेटासिलिकेट एक बहुत बढ़िया क्लीनिंग एजेंट है और इसमें हल्का झाग भी बनता है। तो यह आपका liquid detergent एकदम ट्रांसपेरेंट बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप एक बार बनाकर इसे आप चेक करिएगा, इसका रिस्पांस देखिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा। इतना सोडियम मेटासिलिकेट मिलाने के बाद में अभी एस लिक्विड बढ़िया से थोड़ा और हम इसमें मिलाएंगे और देखते हैं क्या होता है। तो आप video के साथ बने रहिए। इतना सोडियम मेटासिलिकेट मिलाने के बाद में एस लिक्विड गाढ़ा हुआ है। अब देखिए, यह एस लिक्विड गाढ़ा हो गया। अब यह आपका एक liquid detergent बन गया। अब आप इससे कपड़े भी धो सकते हैं। इस video से आप लोगों को जानकारी मिल गया होगा कि सोडियम मेटासिलिकेट से अगर हम एस लिक्विड को थिक करें तो क्या होगा और साल्ट से, नमक से थिक करें तो क्या होगा। देखिए, नमक से बढ़िया थिक हुआ है और यह कम खर्च में एस लिक्विड को आप गाढ़ा कर सकते हैं। अगर आप सोडियम मेटासिलिकेट से थिक करेंगे तो उसमें थोड़ा खर्च ज़्यादा लगेगा। video पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे कोई भी video बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। video देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।